हेलो एंड वेलकम टू दभी सूटेक दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सामसंग गैलेक्सी एप 62 के वीडियो इस्टेबलाजिशन के बारे में दोस्तों इसमें आपको वीडियो इस्टेबलाजिशन का आपसन देखने को मिलता है जिसकी वजह से आप अगर मो कि क्या the actual में वीडियो इस्टेबलाजीशन दिया है और दोस्तों जो इस investment Avatar भी बताओं गाहिक तो चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं और वीडियो अगर पसंद आए तो primary camera यानि की main camera 64MP का देखने को मिलता है और वहीं पे दोस्तों ultra wide angle camera आपको 12MP का देखने को मिलता है लेकिन दोस्तों इसमें fact की बात यह है कि जब आप video stabilization mode on कर देते हैं तो उस समय आपका 64MP वाले camera से suit नहीं होता है वो suit 12MP वाले ultra wide angle camera से suit होता है जिसकी वज़े से quality थोड़ा सा आपको low देखने को मिलेगा हाला कि काफी low देखने को मिलेगा क्योंकि 64MP और 12MP में काफी difference होता है तो अगर आप low light में video suit करते हैं तो उस समय आपको काफी उसमें grains देखने को मिलेंगे जो black black dot होते हैं वो देखने को मिल जाएगा और दोस्तों जो दूसरा fact है, मतलब दूसरा feature है वो यह है कि आप video stabilization mode on करके video suit करें या तो ultra wide angle camera suit करें दोनों में stabilization सेम है मतलब अगर आप ultra wide angle camera on करके video suit करते हैं तो काफी आपका wide area suit होपाता है लेकिन दोस्तों अगर video stabilization mode आप on कर देते हैं तो उस समय काफी आपका area narrow हो जाएगा मतलब कम suit हो पाएगा तो मेरे कहनी का मतलब यह है कि आप ultra wide video suit करें या तो video stabilization mode on करके suit करें दोनों में आपको same stabilization देखने के मिलेगा बाकी मैं आपको आगे test करके दिखाने वाला हूँ कि दोनों में कितना difference है तो बाकी चलिए मैं video stabilization mode आपको test करके दिखाता हूँ आपको ultra wide video भी suit करके दिखाऊँगा और video stabilization mode भी suit करके दिखाऊँगा हाला कि ultra wide angle में suit करने के समय आप video stabilization on नहीं कर सकते है उस समय automatic ही on होता है तो चलिए दोनों में आपको difference दिखाता हूँ कितना है तो गाइस हमने video stabilization mode on कर लिया है और बाकी आप देख सकते हैं मैं पैदल चल रहा हूँ तो बाकी आप देख सकते हैं कि किस हद तक video stabilization काम कर रहा है हाला कि low light होने के वज़ए से आपको video quality में भी थोड़ा सा difference देखने क भी मिल रहा होगा यह दोस्तों अभी 12 Megapixel के camera से suit हो रहा है तो मतलब 64 Megapixel के camera से suit नहीं हो रहा है तो आप बाकी video stabilization देख सकते हैं और मैं इसमें पूरा कोशिच कर रहा हूं कि अपने हाथ को कम से कम हिलाओ, तो आप video stabilization देख सकते हैं, तो दोस्तों अभी ultra wide angle camera से suit हो रहा है, तो आप बाकी difference देख सकते हैं, कि जो video stabilization mode on था, उसमें कितना difference है, और ultra wide angle camera में suit करने पे stabilization किस हद तक काम करता है, तो बाकी आप देख सकते हैं, और यहाँ पास थोड़ा सा धु दोनों में आप compare कर सकते हैं, और दोस्तों मुझे देखने से तो पूरा यही लगा, कि ultra wide angle camera से suit करें, मतब ultra wide video suit करें, या तो आप video stabilization mode on करके suit करें, दोनों में ही सेम ही आपको stabilization देखने को मिलता है, ज्यादा difference देखने को नहीं मिलता है, हाला कि इस बार मेरा हाथ का moment किस हद तक दोनों में stabilization सेम है, और किस हद तक difference है, तो बाकि आप देखके अंदाजा लगा लिजे, और बाकि दोस्तों मेरे opinion के बात किया जाए, मतलब मेरे को किस हद तक इसका बेहतर लगा, तो दोस्तों अगर आप moto vlogging करना चाहते हैं, या आप ऐसा video suit करना चाहते हैं, जि सब से तो compare नहीं कर सकता, क्योंकि वो सब किवल stabilization के लिए ही बने होते हैं, उसब में जो rock steady mode और काफी सारे mode होते हैं, वो काफी बेहतर होते हैं, तो अगर mobile के मुकाबले देखा जाए, मतलब F62 में काफी बेहतर stabilization है, मेरे को तो काफी पसंद आया है, और बाकि आप comment box में आ आइकन को दबा लिजे, ताकि इस तरह का interesting video मिलती रहे, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने next video में, तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातरम